कई बार एक नया pc Assemble करते वक्त आपके दिमाग में कई सारे ख्याल होते हैं, जैसे कि कौन सा प्रोसेसर ले, कौन सा GPU ले, कौन सी ram ले और कौन सी हार्ड डिस्क ले। तो आज मैं आपको इन सारे डाउट को क्लियर करने वाला हूँ। आप ये वीडियो देखते रहिए क्योंकि आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि एक computer खरीदने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। मेरा नाम है Nishant Chaudhary और आप देख रहे हैं निशांत भारत। Let's start. अगर हम बात करें कि एक नया computer Assemble करते हुए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो इसकी पहले हम बात करते हैं कि एक computer Assemble करने के लिए उसके अंदर क्या क्या जरूरी पार्ट्स होते हैं। सबसे पहले एक computer Assemble करने के लिए आपको उसके अंदर चाहिए होगा एक motherboard, उसका CPU, ram, GPU, उसके अंदर लगाने वाले एक हार्ड डिस्क और उसकी पावर सप्लाई। अगर आपके पास ये सारे कंपोनेंट्स हैं तो आप एक computer को Assemble कर सकते हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं एक CPU और एक GPU की, यानी एक CPU और GPU में क्या अंतर होता है। जो CPU होता है वो देता है आपकी computer को पावर, जो GPU होता है वो देता है आपको बेहतर screen में क्वालिटी, यानी कि आप जितने भी ग्राफिक देखते हैं उसके अंदर मान लो आप कोई गेम खेल रहे हैं तो उसको जो आपका GPU है वो आपको बेहतर क्वालिटी देगा, और गेम खेल रहे हैं तो उसके अंदर आपको ज़्यादा एफ पी एस देखने को मिलेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं आपके पास जो motherboard है और जो CPU, उन दोनों की जो सॉकेट है वो सेम होनी चाहिए। जैसे कि बात करें किसी L G A one one five one motherboard की, यानी कि आप जब motherboard लेते हैं तो वहाँ पर आपको ऊपर साफ साफ दिखाई देता है कि इसके अंदर जो CPU सॉकेट है वो है L G A one one five one, या फिर कोई दूसरा भी हो सकता है। जैसे ही आपको CPU की तरफ जाते हैं, यानी कि आपने motherboard तो इस सॉकेट का ले लिया, अब आप लेते हैं CPU, तो आपको CPU में भी सेम वही सॉकेट देखना होगा जो आपको उस motherboard में था, क्योंकि जो CPU और जो अगर motherboard का सॉकेट सेम नहीं हुआ तो आप उसके अंदर अपना CPU नहीं लगा सकते। अगर आपका CPU और जो motherboard है उसका सॉकेट सेम है तो आप उसके अंदर ये लगा सकते हैं। तो अब बात करें आपको motherboard कौन सा लेना चाहिए। मान लीजिए अगर आपको नॉर्मल काम करना चाहते हैं, यानी कि कोई आपके घर पर कोई आप मूवी देखना चाहते हैं या फिर कोई और काम करना चाहते हैं, तो आपको नॉर्मल सा सस्ता motherboard ले सकते हैं। लेकिन अगर आप सोचते हैं कि आपको एक अच्छा सा motherboard चाहिए जिसके अंदर आर जी बी लाइट हो, वो काफ़ी ज़्यादा ram तक सपोर्ट करे और इस काफ़ी ज़्यादा गिग मेगा हर्ट्ज की ram को भी सपोर्ट करे, और साथ में आपको एम टू फोर पॉइंट की जो SSD है वो भी सपोर्ट करे, तो इसके लिए आपको काफ़ी महंगे motherboard लेने होंगे जो आपको लगभग मिलेंगे बीस हज़ार से ऊपर के। या फिर अगर आपको नॉर्मल लेते हैं, यानी कि आपको पाँच हज़ार रुपये तक आपको अच्छा सा motherboard ले सकते हैं जिसके अंदर सिक्सटी फोर जी बी तक ram सपोर्ट कर सकती है, उसके अंदर आप नॉर्मल SSD भी लगा सकते हैं। तो अगर आप एक नॉर्मल motherboard लेते हैं तो आपको उसके साथ आपको CPU लेना होगा, यानी कि CPU में आपको तीन चार वेरिएंट मिलते हैं। जैसे कि सबसे पहले हम बात करें आपको intel core i three, उसके बाद i five, उसके बाद i seven, उसके बाद i nine, उसके बाद आपको जीओन सीरीज के CPU मिल जाते हैं। अगर आप i three C P U लेते हैं तो वो आपको लगभग दस हज़ार रुपये के आर पार मिल जाएगा। या फिर अगर आप और ज़्यादा हाई रेंज के लेते हैं, यानी कि आपको i five चाहिए तो वो आपको लगभग सोलह हज़ार से पच्चीस हज़ार के बीच में मिलेगा। या फिर अगर आप i seven की तरफ जाते हैं तो i seven आपको मिलेगा पच्चीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार के बीच में। और अगर आप और ज़्यादा हाई एंड का CPU लेते हैं, यानी कि आपको intel core i nine की, तो वो आपको मिलेगा और ज़्यादा महंगा, यानी कि आपको उसके लिए कम कम से कम अस्सी हज़ार से एक लाख बीस हज़ार रुपये तक देनी होगी। अगर आप और ज़्यादा ऊपर जाते हैं, यानी कि जियोन सीरीज की, उसके लिए आपको motherboard भी दूसरा चाहिए होगा, क्योंकि नॉर्मल motherboard इतनी ज़्यादा CPU को सपोर्ट नहीं कर सकते।
तो अब बात करते हैं हम ram की। ram में भी आपको कई तरह के वेरिएंट मिलते हैं, जैसे कि D D R two, D D R three, D D R four, और उसके अंदर भी आपको मेगा हर्ट्ज मिलते हैं। यानी कि आपको नॉर्मल ram मिलती है दो हज़ार तीन सौ मेगा हर्ट्ज, आपको लगभग चार हज़ार मेगा हर्ट्ज की ram भी मिल जाती है। मेगा हर्ट्ज से यहाँ मतलब है आपकी ram की स्पीड, यानी कि आपकी ram एक मिनट में कितना डेटा ट्रांसमिट कर सकती है, यानी कि उसके अंदर ram की रीड एंड राइट की स्पीड मेगा हर्ट्ज में ही देखी जाती है। जैसे कि ram का काम है, देखिए मान लीजिए आपके पास एक आठ जी बी की सिंगल स्टिक है और आपके पास दो चार चार जी बी की स्टिक है, यानी कि दोनों की वैसे देखें तो क्वालिटी बराबर है, यानी कि दोनों की मेगा हर्ट्ज सेम है, मगर दोनों की साइज अलग अलग है। यानी कि दो ram आपके पास दो दो चार चार जी बी की और एक ram आपके पास सिंगल आठ जी बी की। तो मैं आपको बता दूँ जो आपके चार चार जी बी की ram है वो जो ज़्यादा फास्ट होगी उस सिंगल आठ जी बी की स्टिक से, क्योंकि मान लीजिए आपके पास दो टंकी है, एक के अंदर दो टूटियाँ लगी हुई है और एक के अंदर सिंगल, तो आप सिंगल से उतना ही एक मिनट में पानी निकाल पाएंगे, मगर दो जिस टंकी में दो टूटियाँ लगी हुई हैं आप उस एक मिनट में ज़्यादा पानी निकाल सकते हैं। इसी तरह सेम ram में होता है, अगर आपके पास दो ram है तो दोनों में अलग अलग डेटा रीड होगा और राइट होगा, उसमें आपको ज़्यादा बेहतर स्पीड मिलेगी। अब बात करें उसके अंदर लगने वाली SSD या फिर हार्ड डिस्क की। आप अगर नॉर्मल काम करना चाहते हैं तो आपको एक नॉर्मल हार्ड डिस्क ले सकते हैं, मगर आप कोई अच्छा गेम खेलना चाहते हैं, आप चाहते हैं आपका computer ज़्यादा फास्ट बूट हो, तो आपको उसके अंदर SSD लगानी होगी। अब SSD में भी आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, पहला एम टू पॉइंट फोर और एक नॉर्मल SSD. जो M M four point two है ये आपको motherboard के अंदर अलग से सॉकेट मिलता है, उसी के अंदर लगा सकते हैं। अगर आपके motherboard में ये सॉकेट नहीं है तो आप इस हार्ड डिस्क को नहीं लगा सकते। अब बात करें जो नॉर्मल SSD, वो नॉर्मल SSD और हार्ड डिस्क में अगर कंपेयर की बात करें तो जो नॉर्मल हार्ड डिस्क है वो आपको स्लो मिलेगी एक SSD के मुकाबले, यानी कि आपका computer काफ़ी स्लो बूट होगा अगर आपके पास एक हार्ड डिस्क है तो। अगर आपके SSD तो आपका computer काफ़ी फास्ट बूट होगा, जितने भी प्रोग्राम हों वो काफ़ी फास्ट चलेंगे। अब हम बात करते हैं आपके GPU, यानी कि आपको अगर आप एक computer Assemble करते हैं तो आपको उसके अंदर एक GPU जरूरी चाहिए। आप सोच रहे हो कि हम बिना GPU के भी computer को चला सकते हैं। आप बिना GPU के computer चला तो लेंगे पर आपको उतनी ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी, क्योंकि आपको जो GPU का काम है वो आपको CPU ही करेगा, यानी कि एक CPU आपको दो काम करके देगा, इसलिए आपकी स्पीड काफ़ी स्लो हो जाएगी। अगर आप एक अलग से डेडिकेटेड GPU लगाते हैं तो आपको काफ़ी बेहतर स्पीड मिलेगी, यानी कि अब अगर आप आपको गेम खेलते हैं तो पहले आपका जो CPU था वो आपको सारे ग्राफिक्स डिस्प्ले करा रहा था, अब आपने एक अलग से GPU लगाया है तो जितने भी काम जो डिस्प्ले करने गए उसमें जितने एफ पी एस है, जितने भी मूवमेंट हो रहे हैं, वो सारा काम संभालेगा आपका GPU, यानी आपको ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी। तो अब बात करें GPU, यानी कि आपको एक कौन सा GPU लेना चाहिए। सबसे पहले मैं बता दूं आपको एक GPU के बारे में। आप GPU कई तरह के आते हैं, जैसे कि एक नॉर्मल GPU आपको G T X seven ten भी ले सकते हैं, ये काफ़ी सस्ता GPU है, इसके अंदर आपको नॉर्मल काम कर सकते हैं। मगर आप gaming करना चाहते हैं तो आपको G T X ten fifty T I चाहिए होगा, जिसके अंदर आप नॉर्मल गेम खेल सकते हैं। ये GPU आपको मिलेगा लगभग पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास। और अगर आपको और ज़्यादा बेटर GPU चाहिए तो आपको G T X ten sixty मिल जाएगा, टेन सेवेंटी और टेन एटी तक मिल जाएगा।
और आपको उससे भी ज़्यादा बेटर GPU चाहिए, आपको R T X ten eighty ten ninety तक आपको GPU मिल जाएंगे। और सबसे पहले हम बात करते हैं टेन फिफ्टी टी आई की। टेन फिफ्टी टी आई को आपको लगभग पंद्रह हज़ार रुपये में मिल जाएगा। अगर आप टेन सिक्सटी टी आई की तरफ जाते हैं यानी टेन सिक्सटी की तरफ, तो टेन सिक्सटी आपको मिलेगा लगभग छब्बीस हज़ार तीस हज़ार के बीच में। अगर आप टेन सेवेंटी की तरफ जाते हैं तो टेन सेवेंटी आपको मिलेगा पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच में। और अगर आप जाते हैं टेन एटी की तरफ तो आपको टेन एटी मिलेगा चालीस हज़ार से साठ हज़ार के बीच में। और अगर हम बात करें ram की, यानी आपको अपने pc में कितनी ram की ज़रूरत होगी। अगर आप नॉर्मल काम करना चाहते हैं जैसे वीडियो एडिटिंग, फोटोशॉप, तो आपको कम से कम आठ जी बी की ram तो चाहिए होगी। अगर आप कोई और ज़्यादा काम करना चाहते हैं यानी आपको कोई और हायर गेम खेलने हैं तो आपको लगभग सिक्सटीन जी बी ram की जरूरत होगी। आपको इससे ज़्यादा ram अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप लगा तो सकते हैं, मगर उसका आपको कोई ज़्यादा काम नहीं होगा, क्योंकि जितने भी सॉफ्टवेयर है ज़्यादा से ज़्यादा उनकी हाई एंड रिक्वायरमेंट होती है सिक्सटीन जी बी। अगर आप सिक्सटीन जी बी से ऊपर की ram लगाते हैं तो आपको सिस्टम आपको थोड़ा सा फास्ट होगा, मगर उसमें कुछ ज़्यादा अंतर नहीं होगा। आप एक आठ जी बी की ram में भी नॉर्मल गेम खेल सकते हैं और सिक्सटीन जी बी की ram में आप हायर गेम खेल सकते हैं, यानी फोर की क्वालिटी में भी गेम खेल सकते हैं। अब बात करें हमें डिस्प्ले की, यानी कि आपको pc Assemble करने के लिए डिस्प्ले तो होनी चाहिए। तो आखिर डिस्प्ले आप कौन सी लेनी चाहिए? मान लीजिए आपकी रिक्वायरमेंट है आपको ज़्यादा एफ पी एस के गेम खेलने हैं, यानी आपकी डिस्प्ले में हजर्ट काफ़ी ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि आपको चाहिए वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की या फिर उससे भी ऊपर की। अगर आप सिक्सटी एफ पी एस में गेम खेलते हैं तो आपके लिए सिक्सटी हर्ट्ज की डिस्प्ले काफ़ी है। अगर आप खेलना चाहते हैं और ज़्यादा हाई एंड के, यानी कि आपको लगभग दो सौ हर्ट्ज की डिस्प्ले भी मार्केट में मिल जाएगी, मगर वो काफ़ी एक्सपेंसिव होगी, इसलिए आप अगर नॉर्मल डिस्प्ले लेते हैं तो आपके लिए वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की डिस्प्ले भी काफ़ी ठीक होगी। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको पता चल चुका होगा एक computer Assemble करने के लिए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर नहीं पसंद आए तो वीडियो को डिसलाइक कीजिए। और हम मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।